हुआ है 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 आज हम लोग यह आपको जैसा देख रहा है कि केमेस्ट्री प्रक्टिकल एक्जाम वाइबा कुश्चन पर डेस्कस करेंगे और चमा चाहते हैं कुछ लोग का प्रक्टिकल एक्जाम अलब सुबह में हो सकता यह वीडियो अपको थोड़ा लेट मिले तो प लेट के लिए मैं चमा चाहूंगा बाकी आप लोग इतना चीज़े देख के जाएंगे जैसे मैं आपको जितने कुश्चन यहां पर बता दे रहा हूं इसके डेस्कस करूंगा उसकता कुश्चन का अंसर मैं यहां लिखूं तो उस चीज़ को आप देख के जाएगा और ए जाओं जब तक यह वीडियो आप देख रहे होंगे हो सकता एक्जाम के पहले जाते जाते आप यह मेरे वीडियो देख देख के जाएंगे तो आपको बस यह बताना चाहरे थे बाकी आपको यह ध्यान देना है कि मलब जो भी कुश्चन मैं यहां पर आपको करा रहा हूं इसको अच्छे से करके जाएंगे बाकी एक्जामनर के बारे में किसी को नहीं पता होता है यहां पर यहां पर जगा नहीं है सारा मतलब मैं सोचा कि 21 क्वेश्चन और 21 क्वेश्चन आपको पता ही कि 21 क्या नंबर माना जाता है तो बस ऐसे हमने 21 क्वेश्चन यह लिख लिए हैं अब इन सब क्वेश्चन का मैं एक एक का जवाब देते चलता हूं कुछ का मैं यहां पर लिखके आंसर बताऊंगा से आप से अपको परिशान होने की कोई ज़रूरत नहीं हैं तो सबसे पहला क् surya station why क्या होता है एक बढर आपको हिंदी में बताता हूं एंङलिस में और किसी ग्यात बिलेन साहयता से जैसे क्या है किसी क्या साहथ कुम करते हैं तो इसको दोंते हैं इसी को हिंदी में में अनुमापन बोला जाता है और इंग्लिस में क्या बोलेंगी इंग्लिस में बोलेंगी दा मेथेड़ आप फाइंडिंग मैं टेक देखा हूं यहां पर पहला क्वेश्चन का अंजर है कि दी कि मैथेड़ कि आप कि वाइंडिंग यां पान ओंदे ह्दी कंसंट्रेशन आ और हिदी कंसंट्रेशन अब नून सोलूसन यह सोलूसन अब अनून कंसंट्रेशन concept अब नून सोलूसन लिख सकते हैं नून सोलूसन इसी को लोग बूलते हैं ग्यात बिले हैं the method of finding the concentration of नून सोलूसन with the help of with the help of the method of finding the concentration of known solution known नहीं यहां पर unknown होगा क्योंकि आपको unknown solution की सामत्ता आपको ग्यार करना है यहां हो जाएगा unknown solution unknown solution with the help of with the help of concentration of concentration of concentration of known solution known solution known solution is called titration यह इसी को हम लोग अनुमापन बोलते हैं हिंदी में अनुमापन तो यहां पर आपको क्या बता है कि कि इसी ज्यात बिलेन की सहायता से किसी अज्यात बिलेन की सांद्रता ग्याद करना हमारा संद्रता उसकी क्या स्ट्रेंध गयात करना या उसका क्या बोल सकते हो i concentration या चॉस्टों बोल दो या concentration बोल दो तो strength गयात करना क्या बढ़ना आपका अनुमापन करना अनुमापन करनाता है या पाली लोड पढ़ लेते हैं पूछा गया वह पूछ इंडिकेटर इंडिकेहटर पूछा गया मेधसलिडि कॉप नी इंडिकेटर यूज़िसक्षर सब्सक्राइचेतLeiki सब्सक्राइज करते थे फिर उसके पिटेट नेम दा एसेटिक रेडिकल विच इस विच आ डिटेक्टेड वाई डालूट स्विपोर एंड कंसर्ट्रेट स्विपोर पाट इस रेडिकल वाई पीवी टू प्लस इस इंक्यूदेट इन फास्ट एस वेल आज सेकंड गूप मालब पीवी को हम लोग फास्ट गू लोग में रखते हैं लोग इसके बाग का हुआटि स्विश्य पार पी स्विखें टू रिटेटर वर्ट नेम डर्टूर अटेट एंडिकेटर फार्दी रिएक्शन हब नुट्रिलाइजिशन और लोग का इंडिकेटर यूज करते हैं वाट यू मीन दाश इन पीपेट अ जैसे आप से पूछा जाएगा कि जो हम लोग पानी पीते हैं उसकी हाड़नेस कितनी होती है ठीक है तो वह बताना है उसके पाद हाड़नेस एंड टाइप यूनित आप हाड़नेस आफ वाटल बाकी और धेर सारे कुश्चन है आपको इसके पहले वाले कुश्चन इसके पहल रहाता है मनेह पर और question यह लिए क्योंकि answer भी लिखना बताता बताते चलना है इसके बाद अब से दूसरा question कहरा है indicator क्या होता है तौंध को indicator में आपको सबसे पहले definition सीधा सिंपल आपको लिखना है कि indicator क्या करता है indicate कर üzere 인डि over Indy Vaio होता है रहा हुँ इंडिकेट करता है किसको को किसी भी रियक्शन के consoler होने के बीई कaisन कavors हुआ कि किसी रियक्शन का इंडिकेटर क्या हुआ किसी रियक्शन को हो एंडिकेट करता है कि कहा पर हमारे लेक्शन कंप्लीट हो रही है यह ओ रही हुआ रहे हो बता नहीं होता है बाकी में एक बार गवे इंग्ल्स नहीं बता दे रहा हूं आपको दंडिकेटर हीज इस आप सब्सक्राइट हैख फिज इंडिकेट, इंडिकेट, मतलब वो इंडिकेट को क्या करता है, इंडिकेट करता है, which indicates, in the point, in titration, in titration, due to change in, change in color, due to change in color, of the solution, in the reaction, in the reaction, किसी भी reaction में क्या करता है, यह indicator क्या होता है, a substance which indicates the end point in titration, due to change in color, आपधी solution, आपधी reaction, या इंडी reaction, मनलब किसी भी reaction में, जो color, solution का color change होता है, तो वो किसकी वज़ा से, titration की वज़ा से, end point पे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, करता है किसको पुछा गया है दोनों एक दूसरे की क्या होते पूरब होते हैं पूरब का मतलब अगर इसी का उल्टा हम लोग बोल दें तो यह क्या हो है इंड़ पॉइंट इंड़ पॉइंड में जहां पर इंड़ पॉइंड में क्या होता है जहां पर पव्हच Ann Pap on यहां निश्रालीज करता किसी भी डियक्शन को उसको कि वह वोते हैं इन पॉइंड अपर हो था ईस्टे़रेंसे ती टिरेसेनes तीसरा था इस्टे़रेन्गी था स्टे़रेस्ट इस्टेशंगे देटरेटक्श संप्रक्राइप दूरियंगे ट्र community लिए इंडिटाइशन एफ दा रिक्सट इस जैस्ट कम्प्लिट रिच दा रिएक्शन इस जस्ट कम्प्लीट का मतलब जैसे तुरंत आपका रियक्शन कम्प्लीट कब होगा जहां पर आपको क्या होता है कलर चेंज होता है या सबसे पहले पानी लेते थे ऐसे लिए या उसी फीसेंपल के नाम से आप लोग जानते होंगे वाटर सेंपल आपने लिए कि स्टेंडर सलोइशन तो इसको लिए आपने फिनोफ्तली मिला अब पिंग कलर आने के बाद आप उसको क्या करते थे कने के बाद जहां पर आपका कलर चेंज होता था तो नीडिलाइस करते थे से जैसे इंट पॉलते हैं तो यहां पे आपके लिखिए हैं गी स्टेस्ट दूरिंग अधराइशन एक तरी एक्षिर यूजट कंप्लीट दा रिएक्षिंट इस जुट्प्लीट भारेक्षिंट इस जुट्प्लीट इस नौन आज इन पॉइंट इस इसको आप नोट करिए जल दी से फिर उसके बाद इसको मिटा करके मैं नेक्स्ट कोश्चन बताऊंगा या चौथा भी बता जिराओं करा है नेंडिकेटर यूज इन इडिटीएट आट्रेशन मेथड तो इडिटीएट आट्रेशन मेथड में हम लोग कौन सा इंडिकेटर करते थे आपको बता होना चाहिए एडियोग्रों ब्लैक टी इवी टी आप से कुश्चन यहीं बनेगा कि फूल फॉल फॉर्म क्या होता है इसको बताऊंगा फिर उसके बाद ऊंचा जाता है इडि टीए को फूल फॉर्म क्या होता है वह भी बताऊंगा पहले इसको झाल झाल हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं करा नेंद इंडिकेटर यूजिन टैट्रेशन आफ इडिटीए या इडिटीए मेथड में लोग कॉनसाइड इंडिकेटर यूज करते थे इबीटी इंडिकेटर यह चौथा का आंसर हो जाएगा इडिकेटर यहीं पर क्वेश्चन क्या बनता है इडिकेटर यहीं आपका क्वेश्चन बनेगा इडिकेटर यहीं पर बन जा रहा है इडिटी यह है और वाट इस फुल फॉर्म आफ इडिटी तो चौथा और चठा का यहीं आंसर में दे दे रहा हूं यहीं चठा क्वेश्चन भी है तो यहां पर आपका इडिटी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा इडियो प्रॉम ब्लैक टी इंडिकेटर इडियो प्रोम ब्लैक टी यहीं इसका फॉर्म है अब यहीं से आपसे कुईश्चन बनेगा कि EBT का स्ट्रक्चर ड्रा करिये और EBT को हम EBT ही क्यों बोलते है तो इसका स्ट्रक्चर पहले मैं बना रहा हूं और इस्ट्रक्चर बनाने के बाद मैं आपको बताता हूं कि इवीटी को इवीटी ही क्यों बोलते हैं यह आपको आंसर बताते हैं क्योंकि कोईशन वायबा में यह बहुत पूछा जाता है अब वो एक्जामनर के ओपर डिपेंड करता है भाई किसी के दिमाग में तो हम लेते हैं था पाइशक्र परवे एंजीन बनाना है यहां से देखिए जहां पर सब्सक्राइब बहुत लोग गलत बनाते हैं यहां बना देते हैं यहां से जोड़ों देते हैं तो यह गलती मत करिएगा आप शो अइस एक बनाना है अब दो बेंजीन ऊपर नीचे बना दिजिए और बेंजीन को नाइट्रोजन को कार्बन से जोड़ना है बहुल लोग क्या करते हैं ऐसे बेंजीन सहीं मना देंगेव लाकर के यहां पर यह गलत यहां पर नहीं जोड़ना है क्यों इसको द्याद दियेगा यह freakin the theorem और भूंगब डूसरी ऑफटा-धर थी विद्वना दिया हमने अबजी यहां से जहां निट्रोजन वाला करें की की यहां से स्कारें करों कि मेरों क्या लगा दें हो यहां से देखिए इसके गला में है अध्यु यहां लगा दें और यहां चले आईए गिंती स्थिक्ड सब्सक्राइब में वापिआ के माँ इसका मुछ इसका की अचर्चुर को एबीटिक आप मतलब जैसे आप लोग खेतों घयरा में देखते होंगे लोग मतलब जानवरों को डराने के लिए जैसे सित्वी डाया करता के लिए के लिए कोई काम कर रहा है खेतों में इंक तो वह तो और फिर उसके पाद उसको एक सर्ट पहना देंगे और सर्ट क्या होगा फड़ा धीला वाला सर्ट रहेगा तो वह हवावावा चलने पर वड़िया ऐसे लगता है कि कोई काम कर रहा है तो डर के मारे नहीं आते हैं तो यह स्ट्रक्चर आपका क्या हो गया इवीटी को कि ऐसे आपको बताना है कि यह इवीडी को इवीटी क्यों बोलते हैं ठीक फिर उसके बाद कर रहा है हुआ है पूरा नाम पूछा जाता है कि अब यहीं से मैं दो तीन क्वेस्टन आइड़ कर रहा हूं कि भीटी इडिटी ये का फर्फार्म एथलीन दायमीन इट्रा एसेटिक ऐसीड नहीं बोलना है मैं वह भी बताऊंग ऑगे कि त्क्यों कहाँ बोलते हैं क्यों क्यों कि आपको ब्ता होना चाहिए तो इसी लिए मैं इसको भी बता दे रहा हूं है इसको हम लोग लेखते हैं है इसको हम लोग लेखते हैं एथली लाई एमीन टेट्रा एसिटिक एसिड अब यहीं इसी के साथ साथ आपसे पूच लेता है इसका इस्ट्रक्चर भी बनाई है तो इस्ट्रक्चर बनाने के लिए CS2, सिंगल बन CS2, N, CS2, COOH, N, CS2, COOH, ऐसे ही इधर जोल लेजिए नाइट्रोजन के साथ में CS2, COOH, CS2, COOH, यह EDTA का इस्ट्रक्चर हो गया है EDTA ठीक है अब यहीं पर आपसे पूच लेता है कि डाई-सोडियम सॉल्ट आफ इस्ट्रक्चर बनाई है तो डाई-सोडियम सॉल्ट आफ इस्ट्रक्चर अब ऐसे एक बार भ्यान दीजिए EDTA एथलीन यह हो गया और नाइट्रोजन यह एन-स्ट्री टाइप का है देखे एन-स-फथ टाइप का एन-स्ट्री को लोगों क्या बोलते हैं एमीन तो एथलीन दो एमीन है तो डाई-एमीन और यह क्या है एसेटिक एसिड है हीजिए एक दो टीन चार माहिया जेकी जैजैकाड इसका मतल यह है एक दो तीन चार मलब टैट्रा और टैट्रा और यह क्या है एसेटिकेसिड है तो एथलीन डाई-एमीन तेट्रा एसेटिकेसिड अगर आपसे पूंच्छ लिए आई-सोडियम-salta-pode-t-a सब कुछ सेम रहेगा कि इसका थोड़ा दूसरे कलर से बनाते रहे हैं कि रेड कलर से क्योंकि खत्रा रहता है भाई लोग गलत बनाके चले आते हैं सीएस टू सीएस टू एन एक सीएस टू सीओ ओ एन ने कि सीओ एच यहां पर एन से कनेक्ट करेंगे सीएस टू सी ओ ओ एच यहां क्यों हो जाएगा सीएच टू सी ओ ओ ओ एन ने यहां पर जैसे मान लीजिए जब आप देखते होंगी गाउं वगयरा में जिसको डांस वगयरा नहीं आता है तो वो क्या करते हैं करना सूरू कर देता हैं तो ऐसे और कोई ऐसे हैसे मैच करता कोई ऐसे सी मैच करता है गाजिए कела दो यह आप दिजिये इसी में बूलने पहर लगा तो यह क्या है धाई सोडियम शॉल्टप याउर्डी घ्रीट ये पूला जालता है मैं चाक्रेल चैनलेली में चाहिए रिसल्ट इसको ते सीमेस्टर इसको इसको नोड करईए एक और आपको एसिटेट वाला भी बताऊंगा जब दीश। से इसको नोड करएए बस एक सेकंड़ आपको उसको भी बतावश्य रहे हैं कर करने की देखिए candidate वाले में क्या करना होता है यहां पिर जहां जहां Indiana एपक्र डीन शेप करने का मतलब जहान जहां इस लगा हुआ है यहां करने कério के साथ में जुड़ा हुआ है उसको गायब कर दीजे का मतलब एथ को दीट्रा एशिटेक नहीं बोलेंगे तर उसका क्या बने का यहां नीचे लिग दे रहा हूं, Cs2, Cs2, N, Cs2, Coo- Cs2, Coo- Cs2, Coo- N, Cs2, Coo- adares, Cs2, Coo- Cs2, Coo- 2009, Cs2, Coo- Cornell, Chemone, Citch, and Cs2- इसके बाद इसको जल्दी से नोड करिए नोड कर लीजिए भाई भूल जाते हैं लोग और एक अठ्था जब आपको 21-22 कोईशन में यहां से आप पड़के जाएंगे बाकि आप तो धेर सारा पढ़े होंगे उसको पर लेकिन इसको पड़ देजिएगा और अच्छे से जो आपको एक्सपरिमेंट कर आए गया है उस एक्सपरिमेंट को अच्छे से पढ़के जाएगा अपने वह जो एक्जामनर नहीं कि आप आंसर खटा-खट बताते जाएंगे वहां इंप्रेशन अच्छा हो गया तो कोई भी हो सकता है तो वहां पर आपको कोई ऐसा काम करते हुए ना देखा जाए कि आप नकल कर रहे हैं किसी की कॉपी से पून से वह प्राब्लम होगी तो आपके लिए समस्या हो जाएगी बाकि अभी फिलहाल में ही दो तीन बच्छे पकड़े गये हैं तो उनका नाम तो पर जाएगा पहले पहले तो यहां पर जल्दी सनोर करें अब कर आए कर दो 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 हुग गया चलिए इसको मिटा दे रहे हैं नेक्स्ट कुश्चन है करा होटिज स्टैंडर्ड सोलूशन देखें स्टैंडर्ड सोलूशन का मतलब यह है कि आपको उसकी स्टैंडर्ड पता होनी चाहिए जैसे कोई भी सोलूशन है उसकी हमको क्या हो स्टैंडर्ड सोलूशन की स्टैंडर्ड पता हो जब स्टैंडर्ड आपको पता रहेगा तो आप उसको बताएंगे स्टैंडर्ड सोलूशन कोई भी जैसे आपको इस्टैंडर्ड सोलूशन आपका कैल्सियम कार्बोनेट का बनाते हैं तो उसमें आपको उसकी मात्रा पता हो प्रेंड़ सॉलूशन चलिए एस वो इस टन है ऑन सा क्विश्चन था साथ माँ एस सॉलूशन है फूस इस ट्रेंट ऑट इस रोन और कार्ड या इसकार्ड इस्टेंडर्ड सोलूशन है ठीक है फिर उसके बाद आठ्वा क्वेश्चन है आप से पूल रहा है वाट इस लिस्ट काउंट पूछ रहा है तो लिस्ट काउंट का मतलब यह है कि ब्यूरेट में जो खाने बने होते हैं यह आपका ब्यूरेट है ऐसे करके बने रहते हैं दस खाने बने होते हैं यहां तो एक जैक्ली नहीं लिखा रहा है देख रहा आपको ऐसे करके बना रहता है तो दस खाने में एक खाने का मान जैसे एक खाने का मान का मतलब आप उससे क्या करेंगे दस से डिवाइट कर लेंगे तो एक का आपको पता चलना सेगे तो एक का क्या हो जाएगा यहां पर एक बटे दस जैसे यह एमल में रहता है ना एक बटे दस एमल आप बोल सकते हो इसका मनलब 0.1 अगया दो और यह यह इसी को आप बोल सकते हो वन सेंटीमेटर क्यों बोल सकते हो यह आप पॉइंट वन एमल बोलेंगे ठीक है यह बताएगा उसका लिस्ट काउंट लिस्ट काउंट आप गूरेट इस पॉइंट वन एमल ठीक है यह हो जाएगा अब इसके बाद पूछा है वाट इज एक और एजिया एक और एजिया या इसी को अमल राज बोलते हैं अमल राज क्या होता है तो नौवा पूश्चन है अमल राज यह रेशियो होता है रेशियो किसका होता है चंसंट्रेट स्वाइट एसी यह रेशियो का होता है तो आप बोलूगे दे रेशियो आफ रेशियो आफ रेशियो आफ अंसंट्रेशन अंसंट्रेट स्वास्तियो आइटब्ल्स आफंसंट्रेट ऑन च्षियों अब रेशियो कितना है अब रेशियो कितना हैं और concentrate HNO3, ratio कितना होना अच्छी है, अगर ये 3, आपका जैसे ml में अगर आप मानके चल रहा हूँ, तो 3 ml और 1 ml करके मैं बता दे रहा हूँ, या आप जैसे भी मानके चल रहा हूँ, तो ratio का मतलब वह ये चाहे ml में कर लीजिए, चाहे कैसे लीटर में कर लीजिए, तो यहाँ भी जैसे 3 ml आप ले ले रहे हो, 3 ml, SCL ले रहे हो, प्लस, 1 ml, HNO3, concentrate HNO3, तो इसका जो ratio होता है, इसको में लोग क्या बोलते हैं, एक्वारेजिया, इस काल्ड, एक्वारेजिया, तो इस तरह आप लिख लिजिए, या ratio हम लोग ऐसे लिखते हैं, इसको आप लिख सकते हो, 3 ratio, 1 का, 3 ratio 1 का मतलब, तीन, आपका 3 ml मान लिजिए, अगर SCL है, तो एक ml नैट्रिक एसीड होना चाहिए, उसको में लोग क्या होते हैं, फिर उसके बाद आपका आता है, वाट इस रिएजेंट एंड, ग्रूप रिएजेंट, तो यहां पर आपका दो क्वेशन बन जाता है, रिएजेंट और ग्रूप रिएजेंट क्या होता है, तो रिएजेंट और ग्रूप रिएजेंट में आपको यह ध्यान देना है कि, कोई भी क्वेशन दिया हुए, जैसे रिएजेंट है, तो यह क्या करता है, किसी भी आयन, या आपका कोई भी जैसे आयन है, या आप उसक दिखा है कि बेसिक है तो आप इसको यहां पर आंसर में का लिखेंगे दस्वां क्विश्चन था रिएजेंट क्या होता है तो रिएजेंट में हम लोग लिखेंगे दा सुलूशन यूज्टू टेस्ट कि दा सुलूशन यूज़ टो टेस्ट अन आयन और चंपाउंगे इसकाल रिएजेंट खरते हैं दा सुलूशन यूज्ट सुलूशन टेस्ट अन अयन कम्मपाउंड हम लोग कोई हम लोग क्या है या कमपाउंड का टेस्ट कर दू थेंट और कि करते हैं बिना रिएजेंट की थे के बताता हूं Ammonium को आपने test किया था Ammonium में हम लोग test करने के लिए पहले च्विस्पार्ट होता था वह रियजेंट होता क्या होगा क्या होगा क्या तो है कैना होता है फोलूजन होता यूसे टेस्ट अ और आयर अयर और पंपाउंड है ठीच है प्रशन के बाद पूछा है कि रिजन पूच्छा है कि रिजन के साथ साथ आप पूच्छा कि रिजन क्या होता है निसलिजन विच से लग रहा हूं इसी में दर्सका यह है कि टीज डिए जेंट it is reagent, which help to identifying it is reagent, which help to identifying identifying group of radicals identifying a group of radicals is called group reagent देखे ये क्या है, पहला है पुछा था कि रिएजेंड क्या होता है, तो the solution used to test an iron, our compound is called reagent और फिर उसके पाद जिस reagent का हम लोग ये ऐसा reagent होता है जो क्या करता है, group radical को find करने में काम करता है, वो हमारा क्या कहला था, गूर्फ रिएजेंट हर गूरू का अलग अलग होता है, जैसे मानलेशें, zero group का त्यालूल का ऑक्रुनोल हो हो गया, फर्स्ट गूर्ब का आपका होता है, याच्पेंड टेंदू का ये प्लस फिर फिर और वार्ज में आपका क्या होता है सोडियम ऐमोनियउन रुख जाएए एनस पोर कि अगर वो इसमें क्या होता एने टू एच अमोनियम वे अरुजन नहीं सोडियम हाइड्रोजन फास्ट पर होटा है इने तू है यह होगी उनौन है लुछ के बाद आता है वाट इस प्रेसिपिटेट तो पहले इसको नोट कर लीजिए फिर अस्वाद प्रेसिपिटेट का हम लोग बताते हैं जल्दी से नूट करिए कि मिटा है इसको करें दो और पुछा गया है परटिश प्रेसिपिटेट और श्युक्षिप क्या होता है कि और श्यूंक क्या होता है दूर्य जों मिलाने पर उस्में पदार्थ क्ई प्रांप बोलते हैं कि इस्कूलोग कैसे लिखेंगे िसमें लिखेंगे और size को मिलोक carbon अधा नंग श्ञांस the insoluble, the insoluble substance, the insoluble substance, formed and mixing, formed and mixing, two are two are more than two, more than two solution, is called precipitate, two are more than two solution, which is detected by dilute stoic support, and concentrate stoic support, and concentrate stoic support, question number 12, and concentrate stoic support, and concentrate stoic support, and concentrate stoic support, SO3 minus, NO2 minus, ETC और इसमें क्या हो जाएगा CL- BR- I- फिर असके बाद आपका है N-3- CS3- माइनस तो यह हमारे Concentrate स्वी सपोर्ट से निकाले जाते हैं और यह डालूट स्वी सपोर्ट से फिर उसके बाद question number 13 आ गया तो इस रेडिकल पूछ रहा है तो रेडिकल क्या होता है रेडिकल क्या होता है दो पार्ट से बना होता है ठीक है आप लिख सकते हो question number 13 आप आप कर आप अशड्द आप सार्ट आइदर पुस्टिव निगेतीव चार्ठ या अडुआीम् कि एंड कि निगेटिव चार्ज कि इसकार्ड कि रेडिकल एक होता है पहला एंसिदिक रेडिकल कि दूसरा होता है बेसिक रेडिकल कौन से हैं जो आपके में इसको बेसे घृटिकल तो धाल एस न बता करके सीधे आप ऐसे बोल दिजीगा अगर आप कि शीदे तो इस से पूश्लिया जाता है कि कि अई और कट्राइन करके पूश लिए तो न एन और कट्राइन में बहुत लंग से आप से पूचलिया tail कि मैं यहां बिदिदि Chem pin 5 का मतलब यहां अमली ये मौलक में आपके ये हो जाएंगे ये सब फूह भी आप लिखके बता देंगे जिसमें इस चार्ज लगा होगा मुरम प्लस चार्ज वाला आमनीयम हो जगई असके बाद आप कापर टू- प्लस पीबीडू- प्लस फिर उसके बाद निकल टू प्लस जिंक टू प्लस निकूम अंजन बकार शुर करा दीजिए एमजी हो जाएगा वह सब कोई भी आप बता देंगे तो बेसिक रेडिकल में आते हैं फिर उसके बाद आप से बोल लाया है कि वाई पीवी प्लस मालब पीवी टू प्लस को हम लोग क्या करते हैं उसमें सेकेंड ग्रूप में क्यों रखते हैं तो इसका आंसर यह वजाएगा कि यह क्या करता है सोलूशन में मतलब जो आपका पीवी टू प्लस है यह तो इसमें कुछ प्रेसिपिटेट पाय जाते हैं तो वह प्रेसिपिटेट वहां कुछ रह जाता है जैसे कुछ प्रेसिपिटेट बनाया कुछ रह जाएगा तो प्रेसिपिटेट बनाने के बाद जो उसका फिल्ट् यह आपका है यह मारकर देख रहा है यह मान लीजिए रैड प्रेशिप्टेट वैसे रैड नहीं बनता पीवी में अलग अलग हमने आपको पहले वाले लेक्टर में बताया हुआ था कि पीवी का क्या बनता है सबका यहां पे मैंने साइड में लिखा हुआ था अगर अभी भ अभी अभी ईयन मारकर को मैं समझाना चाह घाहूं यह ऊपर वाले को क्या बोलते हैं रहो सकता है यह हमारार कर तो यहां पर लुए इसको लोगो बहुते प्रेक्षी प्रेलट वाले को कर जो करて हैं जब जब वहां प्ती प्रस्क करा सका अब यह करता है तो तो उसमें आप क्या देखती है लेड का साफ़ाइर जैसे बनाता आख से कि हमारा में और को करते हैं ततब हमारा बनता है तो इसलिए लोग तो दूसरे ग्रुप में और बता का दे पहले सामभूमें प्रश्टी के रूप में प्रश्रीपिटेट बनाता है जैसे पीजेक का विस फ़ूसरा आपका क्या होता है उसका तरह से इसमें बन नहीं पाता है सब्सक्राइब लगा रहता तो लगा रहने का पालिन में धेका थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-धुड़ा तो ऊपर बना रहता है कुछ नीचे धर थोड़ा पड़ वह फूरी तरह से फिर्ट्रेट नहीं होता जाएंगर उसका जैसे मानली जी अपने फिल्टर कर ले फिल्टर करने के बाद उसमें कुछ पाड़ बचा है उसमें अगर गलती से फिर हम अमोनियम हाइड ऑक्साइड मिलाते तो फिर से हमारा प्रेशिपिटेट बनना जुरू हो जाएगा तो वही केस यहां पे भी होता है यहां पे हमारा इसमें प्रेशिपिटेट बनाता है वड़ उसमें पूरी तरह से बनता नहीं तयhlस दूसरे जो आपका फ्रेश्ट करते हैं तो वो क्या करता है पी वी को साथ प्रेख उसकी साथ में सफाइड क्या बनाता लिका। प्रक्रशिपिटेट के रुप में रताव हो जाता है तो इसलिए हम लोग आपको रीजन यहीं बताना है जो भी बताया गया पहला प्रसिपिटेट बनाता जो कि पूरी तरह से और चिप्तेया प्रसिपिटेट नहीं हुता है पिर उसके बाद हम लोग फेल्टरेट वाले रहाँ और यह सेकंड ग्रूप में थे ग्रूप में फी बी ऐस बनाता ह। तेके यह अग बताएगा यह बड़ाइक प्रसिपिटेड बनाता है is a black पी पीती प्रसिपिटेड यह व्योट से को हम लोग बोलते हैं कि नोड कर लिजिए इसको फिर उसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट यह चौदाववा कुष्चन था फिर इसके बाद है पंद्राववा कुष्चन है मैं डारेक्ट आपको बता दे रहा हूं फिर उसके बाद 17, 18, 19, 20 यह सब डारेक्ट बताएंगे देखे पंद्राववा कुष्चन पूछ रहा है नर्माल्टी आप दी सोलूशन तो आपको कई बार बताएगे मैं आपको फिर से औरली बता दे रहा हूं नमबर आप ग्राम एक्क्यूवैलन डिजॉलविन न हान लीटर स्लूशन एक ग्राम तो लिटर बिलेःन में गोले गए ग्राम तुल्यांकों की संख्या क्या कहलाती है नर्माल्टा कहलाती है या नर्मालींट कहते हैं इसका यूनिट क्या होता ग्राम एक्युवायलेंट पर लीतर देक फिर उसके बाद आप से पूछा गया है यह हो गया कौन सा यह हो गया फिर बाद मॉलार्टी डूमोलर्टी क्या होता है कि एक लीटर सोलूचन में गोले गये बिले के आप मूलों की संख्या क्या कालाती है मुलर्ट कालाती है मुलर्टा काल आता है आप बोल सकते हो अप मूल सर्ट डीजॉल dyектив समसिंट है फिर आपसे पूछ लिया जाएगा मूलор्ट बता दीजिए मूलर्टी इस ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसी में सब लोग गयावड करते हैं नंबर आप ग्राम उसमें मूललिटी है नंबर आप मूल साप सुलूट डिजॉल्डिन वन केजी आप सॉल्वेंट मनलब एक किलो ग्राम विलायक में घोले गए मूलों के मूलों कि संख्या क्या कहलाती है म मूललिटी कहलाती है तो मूललिटी भी बता दिया हूं यहीं पर आप है कि इसके बाद आपसे पुछा गया है नेम दर टू इंडिकेटर फार्दी डिएक्शन आप निट्रलाइजेशन तो निट्रलाइजेशन में कौन से दो इंडिकेटर यूज होते हैं तो यह आपको ब सब्सक्राइब करें तो यह एंडिकेटर अरेंज है फिर इसकी बाद कर रहा है वाट वी मीन इसको पहले आप नोट कर लिजे फिर इसके बाद मैं बता रहा हूं जल्दी से इसको नोट करिए कि नेक्स्ट है वाट वी मीन रिंज रिंज का क्या मतलब होता है तो रिंज का मतलब यह होता है कि जैसे मान लीजिए आपके पास किसमें पूंचा है वाट वी मीन रिंज इन पीपेट पीपेट और व्यूरेट में रिंज करने का क्या मतलब होता है जैसे यह आपके पास कि व्यूरेट है यह पीपेट है और यह व्यूरेट हो गया इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए अपने अगर इसी के सोलूशन से जैसे इसमें अपने मान लीजिए अगर आप हाएनेख वाटर का करते हैं घंजाज में फाफ padre में इडिवे डालते थे और अगर किंटी करते हैं तो यहां पर आप सूलूशन क्या करेंगे इसमें डालेंगे तो सूलूशन डाल लिजिए अगर आप पानी से करते हैं तो क्या हो जाएगा एससी जो सोलूहीं की कंसंट्रेशन होगी इसे लिए इसको हम लोग उसी सोलूूहीं से इसको रेंज करते हैं जो सोलूहसन इसमेंट ऑना होत जैसे आगर हम इसमें 24 आप़ोज से पूरा इसको बढ़ हैं एसल्सकिपर करें पूरी तरह से गुल नहीं जहाता हूं यह पास है अब इसमें पूरी तरह से यहां सोता है क्योंकि आपका स्लूशन की कंसंट्रेशन कम हो जाती है किम होने का डुर रहता है तो इस वज़ा से इसको क्या करता है ऐसे कभी कि एर वाना है तो वह क्या करता है वहाँ प्रॉब्लम बन जाती है तो इस वज़ा से इसका क्या करते हैं लोग रिंज करते हैं फिर इसके बाद 19 है करा वाट इसदी हाड़नेस आप पोटेबल वाटर एंड हाव मुझ पीम मलग पीने योग पानी का हम लोग कितना कितने पीम पानी जैसे से कितनी हाड़नेस होनी चाहिए वाटर की जो हम लोग पी सकते हैं यह लगभब होता है एप्राक्स आप हो सकते हो एप्राक्स कि सेवंटीफाइब पीपिम तू कि 115 पीपिम यह एप्राक्स बाइलू बताया रहा हूं जैक्ट बाइलू नहीं है यह आप इतना बताएंगे कि इतने से इतने के भीश मं लोग पानी पी सकते हैं को फ्रॉबलम नहीं होगी लेकिन इससे जादा जब जाएंगे तो आपको प्रॉबलम होगी ने सारी फैले यह आसंको हो अजवारिस को क्या प्तायांगे यह आपका उननीशुए पीने का Пानी जो यूग होता है यह पि महीने का पानी यह इसी को हम लोग पोटेबल वाटर बोलते हैं थिक है फिर इसके बाद है वाटीज हाड़नेस आप वाटर एंड इट्स टाइप तो हाड़नेस आप वाटर क्या बोलेंगे एक तो अगर पूचा जाएंगे हाड़नेस आती कहां से कहां से का मतलब आपको यह बताना है सर्फास ऑब अर्थ ठीक लेकिन अबर आपसे पूचा जाता है हाड़नेस आप वाटर क्या होता है तो आपको क्या बोलना है इस ड्यून तूब तो कैल्सियम एंड मैंगनिशियम और वाटर इस नून एस हाड़ वाटर घ्र यह बताएंगे यह हाड़नेस आप व निये लाग इसकी टाइब क्या होती है एक टंपरेरी हारनेस होता है तो टंपरेरी हाडनेस का होता है काल्सियमार मैणीниसियम के सब्सक्राइबि Armstrong क्या तो उनुघ होते हैं पर्मानेन्ट हाडनेस बोलते हैं इस प्रॉक को क्लूराइड कि सल्फेड और क्लूराइड आप कल्सियम और मेगनिसियम और बोथ इसकाल पर्मानेंट हाडनेस तो यह आपका दो टाइप हो गया अब पर्मानेंट हाडनेस को वाइल करके रिमूब नहीं कर सकते हैं इसके अन्य मेथड है जैसे आप से पूछ लिए जाएगा कि पर्मानेंट हाडनेस को रिमूब करने के लिए कौन-कौन से मेथड अपना जाएंगे और तंप्रेरी हाडनेस को रिमूब करने के लिए कौन-कौन से मेथड अपना जाएंगे तो उसमें आपको यह बताना होता कि तंप्रेरी के लिए आपका क्लार्प मेथड है और पर सब्सक्राइब यूनिट इसकी क्या होती है एक होता है पीपीएम पहला होता है पीपीएम दूसरा कि एमजी पर लीटर तीसरा कि डिगरी फ्रेंच कि चौथा कि डिगरी प्लार्क यह आपको बताना होगा और भी क्वेश्चन आप आप से बन सकते हैं तो आप ज्यादा मत पढ़के जाएं इतना सफिसियंट है अगर आपके बाकी इस्ट्रक्चर और अच्छे से पढ़के जाएगा एक बार आपको दू-3 मैं बता दे रहा हूं उसको और अच्छे से पढ़के जाएगा जो आप अपनी कॉपी में जरूर ल जैसे मिक्षर अनाल्सिस तो मिक्षर अनाल्सिस दो एसीट डगकल से क्या करना है वह बताना है क्यों इसका पहले पर इसकर क्या प्लिखने मंदलब और अपने अमोनियम का च्स्ट्ट क्या to कापबोनेट तो उसका पूरा और पको आपको मार्क स्ट्रीड है और वायवाथ कि होता है वाइबर के लिए को सब कोईशन का अंसर देना पड़े और अच्छा नमब्र पाने के लिए अच्छे से एक्स्पानेशन देना पड़ेगा और अच्छे से कॉपी आपकी लिखी होने चाहे लिखी होने का मतलब करके दिखाएंगे क्या कहता है करके सीख क मनलब आपको तो और देखेंके हो सकता है पालीट्टिक यूपिक पॉलीटेकनिक का il पैपर सब्कूर हो भाँ वह आपके पैपर से रिलेट करेगा आगा इसकिन पैपर में ऊप्र नहistas किया हूथ उन्होंने मैझेश्ज किया ह owoltके प्रतापगार के प्रतापगार फिर उसके बाद प्राइब करा दीजे अब ज्यादा नहीं कि और अच्छे मार्स पाएंगे और ध्यान दीजिएगा कि अगर आप प्राक्टिकल करें तो प्राक्टिकल के दोरान में आप आवाज जरूर नहीं करेंगे इसको गुष्णा और तो गुष्णा करेंगा तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने और भी दोस्तों को सेयर कर देजिए लोग भी अच्छे से वायबा के लिए पढ़े लें प्रॉब्लम ना आए थैंक यू थैंक यू सो मच करें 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 करें